हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel target entrance exam पर। दोस्तों, आज सत्रह सितंबर है और आज से आपकी counselling जो है स्टार्ट हो चुकी है। तो counselling देखिए, आप मोबाइल या लैपटॉप दोनों से ही कर सकते हैं, घर बैठे आराम से कर सकते हैं, कहीं पर आपकी जानो, कहीं पर भी आपको जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं। हम आपको जो counselling करके दिखा रहे हैं ये पूरी मोबाइल से होगी और पिछली बार भी हमने मोबाइल से आपको पूरा counselling और स्कॉलरशिप वगैरह सारे फॉर्म भरकर दिखाए थे, ठीक है। तो इस बार भी आप लोग अपने आप ही कर लीजिएगा, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपके पास मोबाइल या लैपटॉप है, थोड़ा सा भी आइडिया है इंटरनेट चलाने का, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना। गूगल क्रोम ब्राउजर आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप थ्री डॉट्स आपको दिख रहे हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे और नीचे ऑप्शन आएगा डेस्कटॉप साइट, उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपको इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। इस पे फिर इस पेज पर आप कैसे पहुँचेंगे, आप डायरेक्ट सर्च करिएगा लखनऊ यूनिवर्सिटी, उस उसको आप जैसे सर्च करेंगे तो उसमें आएगा कि यूपी बीएड होम पेज, या फिर आप क्या कर सकते हैं, सीधे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा वीडियो की, उसमें लिंक दिया गया, उस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप सीधे इस पेज पर पहुँच जाएंगे, ठीक है। फिर इसमें आप सबसे पहले ऑप्शन देख पाएंगे कैंडिडेट लॉगिन फॉर counselling, तो हमें इस पर क्लिक करना है। देखिए बहुत ही इजी स्टेप्स हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा कैसे आपको counselling करनी है, कैसे क्या क्या करना है, लेकिन बस आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी है, ठीक है। जितना स्टेप्स सरल हैं उतनी ही आपको सावधानी भी ज़्यादा बरतनी है, ताकि आपकी कोई भी गलतियाँ ना हो, क्योंकि थोड़ी सी भी आपकी मिस्टेक बहुत बड़ा इशू आगे क्रिएट कर सकती है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे सबसे पहले अपने इस पेज पर, इसको इस पर क्लिक है लिखा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप पहुँच जाएंगे हमारे इस पेज पर, ठीक है। इस पेज पर पहुँचने के लिए मैंने जैसे आपको स्टेप बताया था ये डेस्कटॉप साइट वाला, तो ये वो वाला पेज ओपन हो गया है। तो यहाँ पर आप डेस्कटॉप साइट लगा दीजिए तो आप इस पेज पर ऐसे करके पहुँच जाएंगे, ओके। फिर जब आप उस पर क्लिक करेंगे click here पर, तो आपका न्यू पेज ओपन हो जाएगा, ये वाला न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको कुछ इस तरीके का स्क्रीन दिखा रही, एक स्क्रीन आपको शो हो रही होगी, जैसे कुछ लोग बता रहे थे कि आपका मोबाइल से नहीं हो पा रहा है। तो इस स्क्रीन को हटाने के लिए क्या करेंगे हम फिर से, क्योंकि हमारा नया पेज ओपन हो गया तो इसके लिए हम डेस्कटॉप मोड लगाएंगे। मतलब यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप साइट के आगे बॉक्स होता है उस पर आपको राइट टिक कर देना, आपको इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा और आपका जो ऊपर आ रहा था वो आपका हट जाएगा, ओके। फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, यूजर आईडी और पासवर्ड डालेंगे। जैसे हमने अपना रिजल्ट निकाला था वही आपको सेम प्रोसेस करना है। ये वाला कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल, फिल कर देना है सेम, और फिर लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पर आएगा, लॉगिन कर देंगे। जैसे आप लॉगिन कर दें कर देंगे, ठीक है, जैसे आपने लॉगिन किया, देखिए जैसे हमने करके रजिस्ट्रेशन पासवर्ड ये सारी चीज़ें फिल करके यहाँ पर लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद आपका देखिए पूरा पेज खुल जाएगा। ये फॉर्म हमारा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फॉर्म आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, फॉर्म आपका पूरा ओपन हो गया है। पूरा फॉर्म ओपन होने के बाद यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन प्रिंट कर सकते हैं, एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कुछ लोग पूछ रहे थे हमारा एडमिट कार्ड नहीं कहाँ से डाउनलोड करें, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके आगे स्कोर कार्ड इसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। counselling करने के लिए आप ये ऑल लिखा है, इस पेज पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको जो है ये ऑप्शन शो हो जाएगा counselling registration, okay. Counselling registration यहाँ पर आपको जो है शो हो जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक क्लिक कर देंगे तो अगर आपकी रैंक एक से लेकर स्टेट रैंक पचहत्तर हज़ार तक है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा click here, click here counselling registration, ठीक है, click here for counselling registration. देखिए सब चीज़ें आपको ध्यान से सुनते जाना, उसके बाद ही अपने मोबाइल पर ये सारी चीज़ें करनी है, ठीक है। तो बीच बीच में ऐसा ना करें आप कर, साथ में करते जाएं, पहले रुकिए पूरी वीडियो देखिए अच्छे से, उसके बाद ही आप अपना प्रोसेस करिएगा। बहुत ही प्रोसेस सिंपल है, ओके। तो यहाँ पर हम जैसे क्लिक कर देंगे click here for counselling registration, तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका नेक्स्ट पेज आ जाएगा। ये सारी चीज़ें मैं कर चुका हूँ पहले, क्योंकि बीच बीच में इंटरनेट इशू हो जाता है, इसलिए हमने सारी चीज़ें पहले से करके आपको जो है स्क्रीनशॉट लेकर आपको दिखा रहे हैं, जैसे कि हर बार हम लोग करते हैं, ठीक है। तो जैसे आप counselling Registration पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद आपकी डिटेल्स आ जाएगी। यहाँ पर आपका पूरा जो भी हमारी कैंडिडेट डिटेल्स है वो आपकी आ जाएगी और यहाँ पर राउंड फर्स्ट और Phase फर्स्ट आपका शो हो जाएगा, जो कि चल ही रहा है। तो इसमें देखिए इन्होंने कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लिखी, इसको आप पढ़ लीजिए। यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि अगर आपको कोई भी सीट अलॉटमेंट नहीं होती, मतलब आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिलता है, तो आप, आपने जो पाँच हज़ार रुपये जमा किए एक्स्ट्रा, जो कि एडवांस कॉलेज फीस होती है सबमिट, वो आपके उसमें रिफंड कर दी जाएगी। यह आपका बैंक खाता जो है, यह आपका जनधन वाला नहीं होना चाहिए। इसमें साफ साफ लिखा जनधन वाला नहीं होना चाहिए। तो अगर आपका जनधन का खाता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपने मम्मी, मम्मी या पापा का मतलब पेरेंट्स का आप अकाउंट नंबर लगा सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। और हाँ, इस अकाउंट नंबर का स्कॉलरशिप वाले अकाउंट नंबर से कोई भी आ, मतलब रिलेशन नहीं है। कई लोग पूछ रहे थे कि हम बाद में अकाउंट नंबर चेंज कर सकते हैं, तो स्कॉलरशिप की बात अलग है, उसमें आपका ही अकाउंट नंबर लगेगा। इधर आप किसी का भी अकाउंट नंबर लगा सकते हैं, अपना, मम्मी का या फिर आपका अपने पापा का, ओके। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। चलिए, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना अकाउंट होल्डर नेम, जिसका भी बैंक अकाउंट है, आपका अपना है या पिताजी का है, माताजी का, तो यहाँ पर आप अकाउंट नंबर होल्डर नेम डाल देंगे। यहाँ पे अकाउंट नंबर, यहाँ पे जो भी उनकी बैंक है, एस बी आई है, जो भी बैंक है, आप यहाँ पर उस बैंक को डाल दीजिएगा। यहाँ पर ब्रांच सिटी, किस सिटी में आपकी बैंक है उस सिटी का यहाँ पर नाम लिखना है। इसमें आपको ब्रांच नेम लिखना है। इसमें आपको दोनों बार अपना account number, confirm bank account number और उसमें ऊपर वाले I F S C code, ये सारी चीज़ें आपके जो बैंक अकाउंट होता है उसकी पासबुक लेना, उसके पहले पेज पर सारी चीज़ें लिखी रहती हैं। जैसे उसमें लिखी है वैसे आपको इसमें फिल कर देनी है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पर पासबुक का जो पहले पहला पेज होता है, अपनी जो पासबुक होती है उसका पहला पेज होता है बैंक अकाउंट का, उसको आपको यहाँ पर अपलोड करना रहेगा। तो अपलोड करने के लिए क्या करेंगे, आप मोबाइल से उसकी इमेज ले लेंगे, ठीक है, उसको क्रॉप कर देंगे उसके साइज़ का, ठीक है, क्रॉप कर देंगे और आप उसके अगर फ़ोटो क्लिक कर लेंगे। फ़ोटो अगर आपका सौ के बी से ऊपर का है तो फोटो रिसाइजर एक ऐप होता है, जो कि हमने आपको इसके बारे में पहले बताया है। फोटो रिसाइजर ऐप को डाउनलोड करिए, उसमें आप साइज़ उसको कम कर लीजिए, सौ के बी से नीचे साइज़ आ जाएगा। जैसे ही आ जाएगा तो यहाँ पर आप चूज़ फाइल चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे। जैसे आप चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद अपनी गैलरी में पहुँच जाएंगे और वहाँ से आप क्या करेंगे, उस फाइल को क्लिक करेंगे और उसको यहाँ पर अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, आपको अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आप प्रीव्यू करके उस इमेज को देख भी सकते हैं कि आपकी पासबुक ठीक ढंग से जो है अपलोड हुई है या फिर नहीं हुई। तो सारी चीज़ें करते जाना ईजी है और सावधानी बरतनी है, तो साथ साथ में आप लोग बिल्कुल आसान से स्टेप्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए करते जाइएगा, ठीक है। इसके बाद कुछ नहीं करना आपको, मतलब इसमें एक ही स्टेप था, इसमें सिर्फ आपको बैंक जो है अपनी फिल करनी थी। और हाँ, अगर आप लास्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो आपको इससे पहले एक स्टेप आएगा, उसमें आपको अपना जो है रिजल्ट अपलोड करना रहेगा, ठीक है। तो वो भी अगर आपको उसमें कोई इशू आ रहा है तो बता देना, हम वो भी आपका करके दिखा देंगे। बाकी कोई भी आपको दिक्कत इसमें नहीं आएगी, सारे काम आप मोबाइल से इजीली कर सकते हैं। बस डेस्कटॉप साइट वाला जो ऑप्शन है उस पर आप क्लिक करके रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, आप इस पर क्लिक करेंगे, ये जो गोला है इस पर आप क्लिक करेंगे सर्किल, उसके बाद यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे। सबमिट जैसे ही करेंगे आप सीधे पहुँच जाएंगे अपने यहाँ पर लिखा है प्रोसीड, प्रोसीड लिख कर आएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप सीधे पहुंच जाएंगे फ़ीस पेमेंट पे। यहाँ पर कई लोगों को दिक्कत आती है, लोग कैफ़े पर इसीलिए भागते हैं क्योंकि उन्हें फ़ीस पेमेंट करने में दिक्कत आती है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। हमने आपकी पिछली बार भी पूरी हेल्प की जितनी कर सकते हैं, इस बार भी आपका पूरा साथ देंगे, तो आप लोगों के साथ बने रहिएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, अभी क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है, फिर आप इस पर डेबिट कार्ड वाले पर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। डेबिट कार्ड पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपना जो कार्ड नंबर होता है कार्ड नंबर डालेंगे, पूरा कार्ड नंबर आपके किसी का भी डेबिट कार्ड एटीएम आप यूज़ कर सकते हैं, अपने मम्मी का पापा का किसी का भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है जिसका आपने बैंक अकाउंट लगाया है डेबिट कार्ड उसी का हो, ठीक है। डेबिट कार्ड किसी का भी, एटीएम आप किसी भी अकाउंट का लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप कार्ड नंबर लिखेंगे, यहाँ पर एक्सपायरी डेट जो कि कार्ड के ऊपर ही लिखी होती है, सीवीवी तीन अंकों का कोड होता है जो कि आपके एटीएम कार्ड के पीछे लिखा रहता है। फिर यहाँ पर जिसका भी एटीएम है उसका नाम, ये नाम किसी का भी हो सकता है जिसका एटीएम है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं कि जिसका काउंसलिंग हो रही है जिसकी या फिर जिसका बैंक अकाउंट लगा उसी का नाम हो, मतलब एटीएम किसी का भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो बहुत ही आसान से स्टेप्स हैं, इस पर आप इसे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, जिसका भी एटीएम है उसके मोबाइल पर क्या आएगा, एक ओटीपी आएगा, ठीक है। एक मिनट, ओटीपी आएगा, ये रहा इसमें ओटीपी वाला आपका ऑप्शन, ठीक है। देखिए इस मोबाइल में ओटीपी आ गया था, ऊपर मैसेज भी आपको शो हो रहा होगा। तो एटीएम इसमें जैसे ही आपका ओटीपी आ जाएगा, यहाँ पर आप ओटीपी दर्ज करेंगे और सबमिट वाले पर क्लिक कर देंगे। पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये से एक रुपये भी ज़्यादा नहीं कटेगा, सिर्फ इतना ही आपका बैलेंस कटना है। सात सौ पचास रुपये काउंसलिंग फीस है और पाँच हज़ार रुपये आपके एडवांस कॉलेज फीस है। अगर इससे ज़्यादा फीस होती है तो आपको बाद में कॉलेज मिलने के बाद जमा करनी होगी, अगर इससे कम फीस होती है तो आपकी फ़ीस रिफंड हो जाएगी। कॉलेज कोई नहीं मिलता तो आपके पूरे पाँच हज़ार रुपये रिफंड हो जाएंगे। पूरी बात आप लोग समझ चुके होंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। तो यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे, उसके बाद आपको सीधे इस पेज पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपका एक पूरा काउंसलिंग Registration का जो भी आपके स्लिप आ चुकी है, इस स्लिप की बहुत ज़रूरत रहेगी, तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना रहेगा, इस काउंसलिंग रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना रहेगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर click here to download का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, आपका जो है रिसिप्ट डाउनलोड होकर आ जाएगी कुछ इस तरीके से। ओके, तो पूरा प्रोसेस हमने आपको बताया है, स्टेप बाय स्टेप बताया है। Registration आप अगर आपके पास आज अकाउंट नहीं, मतलब कि अकाउंट में पैसे नहीं है या फिर कोई भी आपका दिक्कत है, अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़ा सा वेट करिएगा। आप लोग तेईस तारीख तक Registration कर सकते हैं, जो जिनकी भी रैंक एक से पचहत्तर हज़ार तक है वो तेईस तारीख तक Registration कर सकते हैं, सत्रह तारीख से लेकर। बाकी इक्कीस तारीख से आपके चॉइस फिलिंग होंगी, मतलब कि इक्कीस के इक्कीस में आपका इक्कीस से तेईस तक आप चॉइस फिलिंग भी कर सकते हैं, और अगर Registration नहीं किया तो Registration भी कर सकते हैं। Registration के बाद ही आप चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। आप लोग मेरी बात अच्छे से समझ चुके होंगे, हमने पिछली बार भी पिछली वीडियो में भी ये बात की है, तो बार बार बात करने से फ़ायदा है नहीं, आप लोग अच्छे से बात समझ चुके होंगे। इसके बाद भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट में जरूर पूछिएगा, हम उनका पूरा आंसर देने की, पूरी रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी जिनका रिजल्ट नहीं आया वेट करिएगा, इक्कीस बाईस तारीख तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसके साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।